हमारे सभी दर्शकों को साधर पढ़ाम जैशी क्रशना आज मकर राशी के बारे में चर्चा करेंगे मई का महिना मकर राशी वालों के लिए कैसा रहेगा पूरे 31 दिन हर दिन का हाल आपके सामने रखूंगा लेकिन सबसे बड़ी बात शादी का अचानक रिस्ता कब आ सकता ह पहली इस्तती दूसरी इस्तती ऐसे कौन से दिन है जब आप शादी के रिष्टे से समेंधित बाचीत विशेश करेंगे दो वहां पर लाब मिलेगा एक तो रिष्टा आएगा अचनक उन दिनों में भी बात करनी है लेकिन शादी के रिष्टे की बात कब करें कौन से दिन अच्छे हैं उसकी जानकारी भी दूँगा विभा का विचार कब बन सकता है मकर राशी वालों का उस दिन की चर्चा भी करूँगा कब लाब म आज जानेंगे सबसे पहले तो मैं आपको इसपस्ट कर दूँँ कि आपकी जो कुंडली है उसमें चंद्र राशी आपको देखनी है मकर राशी अर्थात चंद्रमा दस नंबर अंक पर लिखा हुआ है तभी आपकी मकर राशी होगी और यह जानकरी चंद्रमा के गोचर को आधार मानकर बता रहा हूँ चंद्र कुंडली के आधार पर चंद्रमा का गोचर क्या-क्या फल दे सकता है कौन सा दिन शुब रहेगा और किस दिन सावधनी रखनी है तो सबसे पहले बात करेंगे एक माई के बारे में एक माई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा तो यहां पर एक माई का दिन जो है यहां पर चंद्रमा शुब नहीं है आपकी राशी से अगर चंद्रमा की गणना करें तो चोथा पड़ेगा चोथा चंद्रमा शुब नहीं होता है चोथे चंद्रमा में, आठवे चंद्रमा में और बारवे चंद्रमा में शुबकार्य भी नहीं किये जाते हैं, मुहुर्थ भी नहीं किये जाते हैं तो एक माई का दिन ठीक नहीं है, थोड़ा सा भय रहेगा, चाहे नोकरी से समधित हो, चाहे व्यापार से समधित हो व्यर्थ वाद विवाद किसी से इस दिन बिल्कुल ना करें क्योंकि समस्या रह सकती है यदि वाद विवाद में पड़े तो समस्या हो सकती है थोड़े से विचार भी अधिक रहेंगे और परिवार में कलेश की इस्तती रह सकती है सुभाव में तेजी रहेगी आपके तो खलेश वाली इस्तती भी रहेगी जल्द बाजी बिलकुल ना करें जैसे मकान खरिदना बूमी खरिदना वहन खरिदना क्या और कोई जरूरी काम है तो उसमें जल्द बाजी बिलकुल ना करें एक मई के दिन दामपत्य में भी अनबन का योग बन सकता है शादी हो चुकी है तो पती पत्नी में तनाव वाली इस्तती भी एक मई के दिन रह सकती है मान लिजिए कोई महिला है मकराशी है तो पती से प्रेम पुर्वक बात करें एक मई के दिन या दामपत्य में सुख रहे दामपत्य जीवन अच्छा रहे एसा आचरण करें और यदि पुरुष है तो पत्नी के साथ प्रेम से रहे प्रेम से बाचीत करें तो दामपत्य में अनबन ना हो इस बात पर ध्यान देवें भोतिक संसादनों में रूची होगी वही बात मकान भूमी वाहन खरिदना या अन्य गर में सुक सुविदा का साधन लेकर आना लेकिन इस दिन चंद्रमा ठीक नहीं है दिन ठीक नहीं है विचार तो बनेगा लेकिन दिन ठीक नहीं है नोकरी और व्यापार दोनों में इस्तती सामन्य रहेगी कोई बड़ी समस्या वाली बात नहीं है अब बात करेंगे दो तीन चार मई ये तीन दिन कैसे रहेंगे मई के तीन दिन कौन कौन से दो माई, तीन माई और चार माई इन तीन दिनों में यदि किसी से प्रेम करते हैं आप तो इन दिनों में परिवार में बातचित करेंगे तो आगे प्रेम के बाद विवाह वाली इस्तती भी बन सकती है तो प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो रिष्टे की बात करें गरवालों से और विवाह का विचार भी बनेगा इन तीन दिनों में शुब इस्तती है विवाह का विचार भी अगर मकराशी के हैं तो आपका विचार बनेगा शादी का और कोई लड़का है लड़की है आपके परिवार में विशेश कर माता पिता अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो विशेश ध्यान देवें संतान की मकर राशी है तो उसका विचार इन दिनों में बनेगा तो आप भी आगे से कहीं रिष्टा आता है तो संतान को मिलेगा बागी शाली दिन हैं तीनों दिन अच्छे हैं संतान की थोड़ी सी चिंता रह सकती है संतान है तो थोड़ी सी चिंता रह सकती है बुद्धी इस्थिर रहेगी तो जो सोचेंगे उस पर अडिक रहेंगे इन तीन दिनों में यात्रा में ठीक ठीक इस्तति रहेगी ध महां सावधानी रखें या व्यापार में भी हैं और कोई ऐसा मामला आता है जहां बड़े अधिकारी आते हैं सरकारी अधिकारी आते हैं तो उनसे सावधानी पुरुक बात करें पांच और छे माई के बारे में जानेंगे ये दिन कैसे रहेंगे तो कोई पुरुष है तो पत चिड़ापन रहेगा बहस बिल्कुल ना करें चाहे व्यापार में हैं चाहे नोकरी में हैं पार्टनर्शिप अगर कर रखी है तो पार्टनर के साथ भी सावधानी पुर्वक रहें व्यापार में लेंदेन करते हैं तो वहां पर भी आपको सावधानी रखनी होगी धन का ला मकर राशी वालों के लिए तो इन दिनों में सात्वा चंद्रमा रहेगा सब्तम चंद्रमा शुबिस्ति में है अचानक शादी का रिष्टा आएगा इन तीन दिनों में तो ध्यान देंगे तो लाब मिलेगा अचानक शादी का रिष्टा आएगा साथ माई आठ माई नो माई तीन दिन अच्छे हैं शादी का रिष्टा कहीं से आता है तो बातचित करें और आप चाहें तो आगे बढ़कर भी कहीं बातचित करेंगे शादी से समधित तो वहाँ पर भी अचानक लाब मिलेगा विवाह का विचार भी बनेगा इन तीन दिनों में 7-8-9 माई को दामपत्य जीवन भी उत्तम रहेगा शादी शुदा है तो दामपत्य जीवन भी अच्छा रहेगा पिता को लाब मिलेगा प्रेम विवाह करना चाहते हैं तब भी माता पिता से इस समय में बातचित करें इन दिनों में बातचित करें सम्मान भी मिलेगा खानपान में भी हैं इन दिनों में आठवा चंद्रमा रहेगा वही बात आठवे चंद्रमा आठवा चंद्रमा हो तो शुब कारिय नहीं किये जाते हैं जैसे विवाह नहीं किया जाता है या कोई मुहुर्द भी नहीं किया जाता है और वेसे भी आठवा चंद्रमा शास्त्रकारों ने इसे अशुब कहा है तो यहाँ पर आपको क्या-क्या सावधा नी रखनी है लेन देन में सावधा नी रखनी है शरीर में नर्मी रह सकती है रोग रह सकता है धन्का लाब जरूर होगा धनलाब तो अवश्य होगा पारिवारर एक समस्या hilarious वालोग लिए नवा चंद्रमा रहेगा नवम तो दामपत्य में भी शुब इस्तती है विवाह का विचार भी बनेगा इन दिनों में अचानक विवाह का रिष्टा भी आएगा इन दिनों में 12-13 माई को तो ध्यान देवें और कहीं शादी समारो है वहाँ पर भी जाते हैं त समाज में मिलना जुलना होता रहता है तो उससे भी लाब मिलता है और अगर समाज से कड़ जाते हैं दूर रहते हैं तो फिर रिष्टे कम आते हैं इस बात पर भी ध्यान देना पड़ता है तो विवाह का विचार बनेगा अचानक विवाह का रिष्टा शादी का रिष्ट शिक्षा में भी या उच्छ शिक्षा कोई हाय डिग्री लेना चाहते हैं एमे या बीएड है या इसके लावा एमबीए है या पीएजडी है तो उसमें भी लाव वाली इस्तिती रहेगी जल्द बाजी बिलकुल ना करें बारा और तेरा माई को अन्य इस्तितियां सारी ठीक अच्छे दिन हैं दोनों अब 14 और 15 माई के बारे में जानेंगे इन दिनों में चंद्रमा दस्वा चंद्रमा रहेगा मान सम्मान की व्रत्ति होगी नोकरी में शुब इस्तिती रहेगी तो यहां पर यह इस्तिती ठीक है लोगों से सहीयोग भी मिलेगा इन दिनों में और जो भी काम करेंगे उसमें सुगमता रहेगी नोकरी और व्यापार से समंद्ध यात्रा भी इन दिनों में अवश्य हो सकती है और इसके लावा रिष्तेदारों से भी लाव वाली इस्तिती इन दिनों में हो सकती है तो रिष्तेदार जो हैं या सगे समंद्धी हैं उनसे ल परजित करेंगे भूमी मकान वाहन खरिदने का विचार भी बनेगा और खरिदने का योग भी बनेगा खरिद भी सकते हैं अब बात करेंगे सोला और सत्रा माई ये दो दिन कैसे रहेंगे अच्छे रहेंगे ग्यारवा चंद्रमा है अच्छी इस्तति है आमदनी में विशू करती है तो प्रेम विवाहा करना चाहते हैं तो परिवार में प्रेम विवाहा रिष्टे की बात अवश्चिक करें पिता को लाब मिलेगा इन दिनों में 16 और 17 माई को और पिता से भी लाब वाली इस्तती रहेगी पत्नी से भी लाब मिलेगा कोई पूरुश है मकराशी का तो पत्नी से लाब मिलेगा कोई महिला है मकराशी की तो पती से लाब मिलेगा 16-17 माई को तो वहाँ पर लाब वाली इस्तती रहेगी मित्रों से भी लाब वाली इस्तती मित्रों से मिलना गूमना फिडना इस प्रकार की इस्ततियां बनेगी बोतिक समस्त प्रकार के लाब इन दो जाना हो सकता है कई विवाह में जाना या किसी शुबकारी में आना जाना हो सकता है अब बात करेंगे 18 और 19 मई के बारे में ये दो दिन बार्वा चंत्र मां रहेगा बारवाचंदरमां खर्च का होता है शौस्त हरो ने कहा है और यातर का तो यहां क्या सावधानि रखनी एक तो दामपत्त जीवन में सावधानी रखनी की कि शादी-शुद्धा ख्राब न हो पती पतनी में तनाव ना रहे इस बात पर द्यान देवें अन्य था ये दो दिन ठीक नहीं है यात्रौ। वो यात्राश योग तो है लेकिन सामन्य दिन है अनवशक घर्च सायग करिய कोई एसाफ़र ना कररि Σब्सक्ता पिर बाद में पस्ताना पड़े, तो अधिक खर्च से बचें, तार्मिक यात्रा का योग भी बन सकता हैं इन दिनों में, वानी पर थोड़ा सा ध्यान लगावें, कम बोलेंगे तो ठीक रहेगा, अच्छा बोलें, कम बोलें, अच्छा बोलें, लेन देन में थोड़ी सी आई के बारे में, इन दो दिनों में, चंद्रमा आपकी राशी पर ही रहेगा, शादी के रिष्टे की बात कर सकते हैं, शुब दिन है, लाब उठाएं, दामपत्य इस्तती भी ठीक रहेगी, दामपत्य जीवन भी ठीक रहेगा, धन का लाब भी मिलेगा, भी बनेगा, बीस और इकीस मही को, अब बात करेंगे, बाइस तेईस चोईस मही, ये तीन दिन कैसे रहेंगे, पतनी से लाब मिलेगा, या पती से लाब मिलेगा, यह इस्तती बनेगी, आपकी मकराशी है, तो आपको पती से लाब मिलेगा, या पतनी से लाब मिलेगा, योग भी कहते हैं एसी वानी बिल्कुल ना बोलें जो जहर के समान हो और अगला व्यक्ति जिसको आप जिसको आप गलत बात कह रहे हैं वो फिर आपका अक्षद्रू बन जाए तो सावधानी रखें थोड़ी जल्दबाजी भी रहेगी इन दिनों में 22-24 माई को लेकिन साव सवयापार या नई नोकरी एसा कोई विचार बन सकता है 25-26 माई के बारे में जानेंगे दूर यात्रा का योग बनेगा तीसरा चंद्रमा है धार्मिक यात्रा भी हो सकती धार्मिक विचार भी रहेंगे खरिददारी का योग भी बनेगा बोतिक समस्त प्रकार के लाव खर्च करेंगे या मन पसंद खान पान पर खर्च करेंगे मकान भूमी वहन का विचार बनेगा खरीदने का योग भी बनेगा सुख सुविधाओं में कोई कमी नहीं रहेगी उत्तम सुख सुविधाएं रहेगी आम धनी में भी शुबिस्तति रहेगी और समस्याओं का समाध माई के बारे में ये दोनों दिन वापस वही बात चंदरमा चोथा रहेगा तो समस्या रहेगी नोगरी व्यापार में कोई समस्या वाली बात नहीं बोतिक संसादनों में भी रूची होगी जैसे मकान खरीदूं वहान खरीदूं या कोई वस्तु खरीदूं तो इन दिनों मे में खरिदना वैसे ठीक नहीं रहेगा इनके बाद में खरीदें गा अच्छे दिनों में ठीक रहएगा विचार जरूर बने का पारिवारिक समझ रहेगी तो पतनी से या पती से प्रेम पुरो वक बातचित करें जल्दबाजी बिल्कुल ना करें अंधा जो भी काम करेंगे जल्दबाजी में फिर नुकसान वाली इस्तथी भी रह सकती है और किसी से विवाद बहस बिल्कुल ना करें ज्यादा सोचेंगे तब भी कोई फाइदा होने वाला नहीं तो इन दिनों में विचार भी अधिक रहेंगे कम विचारेंगे तो ठीक रहेगा बात्चित करें धनका लाब अवश्य होगा यात्रा में भी रूची रहेगी यात्रा होगी भी और बुद्धी भी आपकी इस्तिर रहेगी जो सोचेंगे वही करेंगे संतान की थोड़ी सी चिंता रह सकती है बागिशाली दिन है कोई समस्या वाली बात नहीं है विवाह का विचार भी इन दिनों में अवश्य बनेंगा 29 31 मई तीन दिनों में और किसी से प्रेव करते हैं प्रेव विवाह करना चाहते हैं तो माता पिता से इस संबंद में बातशीत अवस्य करें इन तीन दिनों में तो मकर राशी पूरे महिने का हाल आपने जाना लेकिन अब सावधानी की दिन वापस रिपीट कर देता हूँ एक माई पूरा दिन ठीक नहीं है इसके बाद 10 और 11 माई ये पूरे दो दिन ठीक नहीं है हलाकि 9 माई शाम को 5 बचकर 7 मिनट से इस्तती ठीक नहीं है 9 माई का पूरा दिन अच्छा है 9 माई पूरा दिन अच्छा है लेकिन शाम को 5 बचकर 7 मिनट बाद फिर इस्तती ठीक नहीं है फिर 10 माई पूरा ठीक नहीं 11 माई पूरा ठीक नहीं 18 और 19 माई ये दो दिन भी ठीक नहीं है इनमें भी सावधानी रखें, सावधानी क्या रखनी है उसके बारे में बता चुका हूँ इसी वीडियो में इसके बाद 27 माई 28 माई इन दो दिनों ये पूरे दो दिन है 27 माई और 28 माई इन दिनों में भी ध्यान देवें और इससे पहले मैं धनू राशी तक 9 राशियों की जानकरी दे चुका हूँ आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में उन वीडियो को देख सकते हैं उनके लिंक में ने डाल दिये हैं अवश्य देखें और अभी तक इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो यहां लाइक का बटन है अवश्य लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि आने वाले समय में और भी महतुपूर्ण जानकरिया आपको समय समय पर दी जाने वाली है तो वह जानकरिया अगर आपको समय पर चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें औ और यहाँ पर इस वीडियो को शेर भी अवश्य करें। तन्यवाद जैशी क्रिश्णा।